Hello everyone, welcome back to study with comfort. तो हाल ही में आपने एक न्यूज़ सुनी होगी कि असम में Bihu dance जो परफॉर्मर्स हैं उन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और इस अचीवमेंट से, इस इस वर्ल्ड रिकॉर्ड से जहां एक तरफ असम की कम्युनिटी, पूरा देश इस चीज़ पे प्राउड कर रहा है, खुश है और सेलिब्रेट कर रहा है इस अचीवमेंट को, वहीं दूसरी तरफ जो नागा कम्युनिटी है बेसिकली वो अनहैप्पी है। और वो अनहैप्पी क्यों है? क्योंकि इस परफॉर्मेंस में जो Bihu Song यूज़ किया गया था और उस सॉन्ग की जो लिरिक्स थी उसको लेकर कुछ इन्होंने आ, मुद्दा बनाया है और बोला है कि रेसिस्ट सॉन्ग को यूज़ किया गया है इस आ, इस परफॉर्मेंस के लिए। स्पेशली जो तंग्स स्टूडेंट यूनियन है नागा कम्युनिटी को जो रिप्रेजेंट करती है, तो overall all Assam Naga welfare society हो गई, अदर जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं नागा कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने वाले, वो इसे लेकर इसको इसे आ, इसे बेसिकली कंडेम किया है कि जो सॉन्ग यूज़ किया गया है इसमें वो उन आ, उनकी कम्युनिटी की सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहा है and they are feeling humiliated. तो हम ये ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या मुद्दा है, इसमें से क्या आ, कौन से ऐसे वर्ड यूज़ किए गए हैं जिसकी वजह से आ, ऐसा आ, ऐसा जो नागा कम्युनिटी के द्वारा रिस्पॉन्स किया गया। इस इम्पॉर्टेंट परफॉर्मेंस के बारे में हम कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट जान लेते हैं जो हमारी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे कि इस स्टेडियम सॉरी जो ये स्टेडियम का नाम जहाँ पर आ, इस डांस की परफॉर्मेंस हुई है, जहाँ पर ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया, हो सकता है करंट अफेयर में इस तरीके के आ, जो फैक्ट हैं वो पूछे जा सकते हैं। इस पूरे घटना में जब ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया परफॉर्मर्स के द्वारा, तो जो असम के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि आज हमने ये जो रिकॉर्ड अचीव किया है और ये बहुत ही प्राउड मोमेंट है। ओके, सो बेसिकली जो नागा कम्युनिटी है सॉन्ग को रेसिस्ट जिस तरीके से इन्होंने कहा है, तो इस सॉन्ग में कि लिरिक्स में कुछ वर्ड्स ऐसे इस्तेमाल किए गए हैं जिसके द्वारा इसे रेसिस्ट सॉन्ग बोला जा रहा है। कुछ वर्ड्स हैं लाइक ओकोरा, नागा एंड नागिनी। बेसिकली जो uh, आपके नागा कम्युनिटी के लोग हैं उनका मानना है कि जो नागाज ओकोरा का मतलब होता है स्टूपिड एंड डम्ब। वहीं दूसरी तरफ एक और वर्ड जो नागिनी यूज़ किया गया है इसका मतलब होता है स्नेक। तो ये जो वर्ड्स हैं ये उन जो नागा कम्युनिटी है इनके सेंटीमेंट्स को हर्ट कर रहे हैं बेसिकली, और इस तरीके से ये जानबूझकर ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, ऐसे सॉन्ग का को चूज़ किया गया है, सेलेक्ट किया गया है इस परफॉर्मेंस के लिए। तो इससे इससे बेहतर आपके पास ऑप्शन हो सकते थे। तो जो रिस्पॉन्स दिया गया है जो officials of the government cultural affair department जिसने इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया था, तो इस प्रोग्राम को बेसिकली किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? असम की जो कल्चरल अफेयर डिपार्टमेंट है। तो कल्चरल अफेयर डिपार्टमेंट्स की तरफ से रिस्पांस दिया गया है कि जो सॉन्ग इन्होंने चूज़ किया था यहाँ पर Bihu Song, जो सॉन्ग यूज़ किया ट्रेडिशनल सॉन्ग Bihu परफॉर्मेंस के लिए, वो एक ट्रेडिशनल सॉन्ग है और हमारा इंटेंशन किस जो नागा कम्युनिटी है उसके सेंटिमेंट्स को हर्ट करना नहीं था, हमारा इंटेंशन नागा कम्युनिटी को ह्यूमिलिएट करने नहीं करना नहीं था, हमने ट्रेडिशनल सॉन्ग्स की वजह से इसे सेलेक्ट किया है और हमारा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो नागा कम्युनिटी के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो लोग हैं, उनका मानना है कि इसमें से जो वर्ड्स यूज़ किए गए हैं वो इनके सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहे हैं, उनको ह्यूमिलिएट किया गया है इसमें जानबूझकर और इस तरीके से वो अनहैप्पी हैं। तो यहाँ पर कुछ एक दो ट्राइब्स के नाम आए हैं इस पूरे मुद्दे पर जो आपको एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जान लेना ज़रूरी है। जैसे तंगसा नागा कम्युनिटी है जो आपका असम एंड अरुणाचल प्रदेश में रहती है, तो ये इस कम्युनिटी का ऑर्गेनाइजेशन का नाम आया है, स्टूडेंट यूनियन है जो इस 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 ट्राइब की, उसका नाम आया है। तो ये आपको जान लेना ज़रूरी है, हो सकता है करंट अफेयर में पूछा जा सके। इसी तरीके से और भी बहुत सारी डाइवर्स ट्राइब्स हैं जो असम में रहती हैं, जैसे बोडो हो गई। ये मैंने असम की कल्चरल मिनिस्ट्री ट्राइब से जो कल्चरल मिनिस्ट्री का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से निकाला है। आप चाहें तो जाकर उस इसकी वेबसाइट को जाकर वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं जाकर जो बाकी इन्फॉर्मेशन। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि इस मुद्दे को समझना है और मोर इम्पॉर्टेंट अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिपेयर कर रहे हैं आप इसे, तो आपको ध्यान रखना है कि क्या हमारे क्या फैक्ट पूछे जा सकते हैं। तो इसी तरीके से एक और टर्म है जैसे गमछा, अगर मैं इसे सही प्रोनाउंस कर रही हूँ तो, तो ये कल्चरल सिंबल है असम, जो असम के लोग हैं उनके लिए, उनके उनके लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट है, राइट। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पूछा जा सकता है आपका। तो ये कुछ मुद्दा था जो न्यूज़ में I wanted to share with you. I hope you liked it.